बोचपरी सुपस्टार खेसारी लाल यादों की बहन से मिले हैं कभी आप अभी आप कहेंगे अरे खेसारी ने तो कई बार कहा है कि उनके पास कोई बहन नहीं है कोई सगी बहन नहीं है और हम कह रहे हैं कि खेसारी लाल यादों की बहन से मिले कहीं हम आपको कुछ गलत नियूज तो नहीं दे रहे हैं नहीं नहीं हम आपको कोई गलत नियूज नहीं दे रहे हैं आप भी सही सोच रहे हैं कि खेसारी लाल यादो की कोई बहन नहीं है लेकिन खेसारी लाल यादो जिसे अपनी सगी बहन से भी जादा मानते हैं सगी बहन से भी जादा का दर्जा देते हैं क्या आप उनसे मिलना चाहेंगे वो कोई और नहीं भोजपुरी इंडस्ट्री की इस वक्त की सबसे नाम चिन गाई का है नाम है प्रियंका सिंग जी हां ये वही प्रियंका सिंग है जिन्होंने पवन सिंग के साथ भी कई सुपर हिट गाने दी और खेसारी लाल यादो के साथ भी अगर आप अभी भी नहीं पहचाने तो छलकदबा हमरो जवन्या, सरसो का सगिया जैसे कई ऐसे गाने हैं जिसे प्रियंका सिंग निगाया है और प्रियंका सिंग को ही खेसारी लाल यादो अपनी सगी बहन से भी ज़ादा मानते हैं खेसारी लाल यादो इनसे हर साल राखी बनवाते हैं और खेसारी लाल यादो इन्हें बहुत प्यार भी करते हैं खेसारी को ये भईया कहती हैं और खेसारी इन्हें अपनी छोटी बहन का दर्जा देते हैं ऐसा ही नहीं कि खेसारी सिर्फ इन से राखी बंधवाले और मूँ से बहन बोल दे बलकि खेसारी अपने हर फंक्षन में इन्हें अपने घर बुलाना नहीं भूलते यहां तक कि खेसारी के हर सुपर हिट गाने में फिमेल की आवाज जो है वो प्रियंका सिंग की ही रहती है प्रियंका सिंग ये कहना नहीं भूलती कि खेसारी ने उन्हें गाने की कई बारिकियां सिखाई हैं तो खेसारी यहां ये कहना नहीं बूलते कि प्रियंका उनसे कहीं बहतर गाती हैं कहीं अच्छा गाती हैं लेकिन जो ठेट फन होता है वो नहीं आपाता जब गाने में तब वो मैं उन्हें सिखाता हूँ अधर्वाइस प्रियंका बहुत अच्छी गाईका है तो यकीन है झाल